हाय गाइस, मेरा नाम है Sahil Khanna और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज़ जो है वो है Reliance की। तो Reliance 75,000 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट कर रहा है यूपी के अंदर और उनका कहना है कि भाई एक लाख से ज़्यादा जॉब्स क्रिएट हो जाएगी। अभी के टाइम पे 75,000 करोड़ रुपीस वो इन्वेस्ट भी कर चुके हैं। इनका कहना है 50,000 करोड़ से ज़्यादा तो ये अभी इन्वेस्ट कर भी चुके हैं और 80,000 से ज़्यादा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब्स इन्होंने क्रिएट भी करी है। अगली खबर Mahindra & Mahindra की है, वो एक हज़ार करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने वाले हैं ईवी प्लांट के अंदर तेलंगाना के अंदर। और हम देख रहे हैं कि बड़े-बड़े जो ग्रुप्स हैं वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। इन, इनफैक्ट मैं कहूँगा बाहर से भी बहुत ज़्यादा पैसा आ रहा है पिछले कुछ टाइम से। नौकरियाँ सही लग रही है कि आने वाले टाइम में नौकरियाँ क्रिएट हो जाएगी। गवर्नमेंट सेक्टर से नहीं होगी, प्राइवेट सेक्टर से होती हुई लग रही है। बाकी सब कुछ टाइम ही बताएगा। अगली खबर रिपोर्ट्स के हिसाब से Adani Group ने हायर करे है एक लॉ फर्म और ये वो लॉ फर्म है जिन्होंने Twitter के लिए केस लड़ा था एलॉन मस्क से, जब एलॉन मस्क ने Twitter वाली डील कैंसिल कर दी थी। तो ये पूरा लड़ने वाले हैं। ये जो शेयर्स घटे हैं, जो भी बुरा टाइम आया Adani Group की तरफ, वो क्योंकि बहुत सारे डेटास निकल के आ रहे हैं यार। अभी सिर्फ एलिगेशन है और एलिगेशन की वजह से इनका बिजनेस लॉस हुआ है बहुत ज़्यादा। तो देखते हैं क्या करते हैं क्या नहीं करते। मेरे हिसाब से बहुत मोटा एक्शन हो सकता है और अगर ये केस जीत गए ना तो देखना फिर तुम क्या होगा। जैसे अगर मैं एमएसआईसी की बात करके चलूँ तो उन्होंने जो चार Adani Group है उनका जो कंबाइंड वेटेज है उसको कम कर दिया है और कह रहे हैं कि ये रीज़न है क्योंकि उनका फ्री फ्लोट कम है इसलिए ऐसा किया जा रहा है। सिंपल सी बात, ये खबर पहले भी थी, ठीक है, फ्री फ्लोट पहले भी था कि उनका कम है नहीं है। अचानक ही जैसे ये चीज़ हवा में आई है ना, तब से बहुत ज़्यादा चीज़ें हाईलाइट होने लग गई है। कुछ नया नहीं था कि सबको पता था कि फ्री फ्लोट की दिक्कत है यहाँ। जैसे एग्जाम्पल के लिए एक स्वीडिश डिफेंस कंपनी के साथ इनका टाई अप था, 2019 के अंदर इनका जो एग्रीमेंट था वो एक्सपायर हुआ। उसके बाद इनका कहना है कि, मतलब स्वीडिश कंपनी का कहना है कि आ, हम दोनों ने म्यूचुअली डिसाइड किया कि आगे हम काम नहीं करेंगे। डिफेंस सेक्टर के अंदर प्लेन बनाने का प्लान था, वो सब रुक गया। तो ये भी प्रोजेक्ट मतलब अभी खबर में आ रहा है, पहले रुक सकता था, मेरे को नहीं पता, पर दो हज़ार उन्नीस से अब तक ये खबर क्यों नहीं निकल गई। अगर मैं नॉर्वे वेल्थ फंड की बात करके चलूँ तो उन्होंने भी Adani Group के अंदर 200 मिलियन डॉलर के अपने शेयर्स बेच दिए हैं। उनका कहना है इतना ही एक्सपोजर था उनका Adani Group के अंदर और उन्होंने अपना पूरा एक्सपोजर खत्म कर दिया, सारी इन्वेस्टमेंट मतलब निकाल दी है Adani Group से। अब रिपोर्ट्स की बात मान के चले तो Adani Group कोल शिपमेंट के ऊपर चार परसेंट डिस्काउंट देने वाला है जो एक्चुअल रेट चल रहा है उससे। ये अपनी खुद की कंपनीज को भी देंगे, जैसे कि अडानी पावर ट्रांसमिशन वगैरह को चाहिए तो ये वहाँ से भी देंगे, और बाकी अगर थर्ड पार्टीज़ को भी चाहिए तो वहाँ से भी देंगे।
इसका रीज़न क्या हो सकता है नीचे कमेंट के अंदर आप भी बताना। मेरे को अपना पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा शेयर करता हूँ। मुझे क्या लग रहा है, तो वाइल्ड गेस है कि अभी के टाइम पे फंड्स के क्रंच आ रहे हैं। कहीं पे मैंने रिपोर्ट में ये भी सुना है कि भाई बैंक्स, कुछ बैंक्स वापसी पैसा मांग रहे हैं Adani Group से, कई जगह पे उन्होंने रीपे कर दिया है, बहुत कुछ चल रहा है, सीधी सी बात। तो फंड्स का क्रंच है, फंड्स उनको चाहिए, और ये सिचुएशन ऐसी है कि जहाँ पे उनको फंड उतनी आसानी से मिलेगा भी नहीं। तो वो जो कोयले वोयले बेच के जितनी भी सेल करके पैसा कमा सकते हैं वहाँ से करने की कोशिश कर रहे हैं। चार परसेंट कम करने से क्या पता उनकी डिमांड बढ़ जाए, डिमांड की वजह से सेल बढ़ जाए और इनडायरेक्टली उनके पास पैसा आ जाए, वर्किंग कैपिटल बढ़ जाए। अगर हम LIC की बात करके चले तो उन्होंने बोला है कि उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट करी है Adani Group के अंदर वो अभी भी ग्रीन है। नंबर्स नहीं बताए उन्होंने कितना किया है कितना नहीं किया, पर उन्होंने कहा अभी भी ग्रीन है, मीन्स जिस लेवल पे इन्वेस्टमेंट किया था अभी भी पॉजिटिव है। और साथ में उन्होंने ये भी बताया था हमने इन्वेस्टमेंट जो करी है ये लॉन्ग टर्म में करी है, हमने अभी के लिए नहीं करी है। ये भी बहुत डीप वाली बात है कि सिंपल सी बात, वो प्रोस्पेक्टिव लेके चल रहे हैं दस पंद्रह बीस साल का, दस पंद्रह बीस साल का Adani Group कहाँ पहुँच जाएगा। अभी छोटे मोटी खबरें जो ऊपर नीचे आ रहा है उसमें मैटर नहीं करता। अब जो LIC के चेयरपर्सन है उनका तो ये कहना है कि वो जल्दी Adani Group की टॉप मैनेजमेंट से मिलेंगे और जो भी इश्यूज चल रहे हैं Adani Group के उसके बारे में डिस्कशन भी करी जाएगी। अगर हम Adani Total Gas की बात करके चले तो वहाँ पे जो क्वार्टर फोर का नेट प्रॉफिट है वो 17% बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। जो नेट रेवेन्यू है वो भी 27% बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। <laughs> देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता, मंडे को पता लगेगा मार्केट का, क्योंकि अब तो मार्केट बंद हो गई है। चलो अब Adani Group की खबरें खत्म करते हैं, रेगुलर न्यूज़ के ऊपर आते हैं। तो सबसे पहली जो खबर है Adani Group के अलावा वो है LIC की। तो उन्होंने भी अपना क्वार्टर थ्री का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है और वो बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। एट थ्री थ्री फोर करोड़ पे पहुंच गया है, ऑलमोस्ट वन बिलियन डॉलर कह सकते हो तुम एक बार को, उससे थोड़ा सा ज़्यादा। बहुत अच्छी चीज़ है अगर देखा जाए तो। अगली खबर रिपोर्ट्स के हिसाब से Alibaba ग्रुप ने अपने Paytm के सारे स्टेक्स बेच दिए हैं। अब वो बिल्कुल भी ओनर नहीं है Paytm के कहीं पे भी। 3.4% अपनी इक्विटी स्टेक उन्होंने बेची है ब्लॉक डील के अंदर, फ्राइडे के अंदर ANI के हिसाब से अगर हम देख के चले तो। कुछ टाइम पहले उन्होंने ये भी बताया Zomato और बाकी जो प्लेटफॉर्म्स हैं जिनके ऊपर इन्वेस्ट कर रखा है वहाँ से भी बेच रहे हैं। क्या ये इंडिया से एग्जिट करने का प्लान है इसलिए ऐसा किया जा रहा है, पता नहीं, क्योंकि A N T group joint group है, उसका सीन तो अलग सा चल रहा है। अब देखने वाली बात है कि मंडे को Paytm के शेयर्स किस तरीके से रहते हैं, क्योंकि अगर मैं अभी की बात करके चलूँ तो भाई घटते हुए दिखाई दिया हमको, ऑलमोस्ट आठ परसेंट के आसपास नीचे रहा Paytm का शेयर्स। और मंडे को पता लगेगा क्या होगा क्या नहीं होगा, क्योंकि पिछले कुछ टाइम से बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा था क्योंकि वो ऑपरेशनली पॉजिटिव आ रहे थे, पर अभी नीचे आया है। अगली खबर गिटहब की है, तो वो भी फायरिंग कर रहे हैं, दस परसेंट अपने वर्कफोर्स को निकाल दिया है, फुली रिमोट काम करेंगे उनका कहना है आने वाले टाइम के अंदर। तीन हज़ार एम्प्लॉयज़ है, मतलब अब सत्ताईस सौ एम्प्लॉयज़ हो जाएंगे। और फुली रिमोट मीन्स अभी के टाइम पे जो भी ऑफिस उन्होंने लीज पे किराए पे ले रखे हैं उन सबको रिन्यू नहीं करेंगे, अब सब लोगों को घर से काम करना है।
तरीका सही है, देखो घर से काम करने के कुछ एडवांटेजेस भी है, कुछ डिसएडवांटेजेस भी है। एडवांटेजेस सबसे ज़्यादा ये है कि मतलब मैं एम्प्लॉयर पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ कि आपके खर्चे बच जाते हैं, और डिसएडवांटेज ये है कि मैनेजमेंट थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अगली खबर Tiktok इंडिया की है, मतलब अब तो एग्जिस्ट नहीं करता पर फिर भी इंडिया की टीम अभी भी ऑपरेशनल थी तो निकाल दिया गया है पूरी की पूरी टीम को। 40 एम्प्लॉयज़ को पिंक स्लिप दी गई है, दिस मीन्स कि उनको 9 मंथ्स का सर्विस पैकेज दिया जाएगा और बाकी सबको 90 दिन का सर्विस पैकेज दिया जाएगा। अगली खबर यूएस से है, तो वहाँ की एक कंपनी है Affirm करके, उन्होंने 19% स्टाफ को निकाला और उनके शेयर्स ऑलमोस्ट 18% घटते हुए दिखाई दिए हमें। अगर हम News Corporation की बात करके चले तो वो भी 1250 जॉब्स कम कर रहा है, मतलब लोगों को निकाल रहा है तो 2023 के अंदर। तो ये फायरिंग का ज़माना है, बहुत सारी कंपनियां निकाली जाएगी, ग्लोबली ज़्यादा निकाला जाएगा मुझे ऐसा लगता है। जो बड़े ग्रुप्स है या इंडिया के अंदर जो लॉस मेकिंग स्टार्टअप्स है वो निकालेगी, पर नॉर्मल जो बिजनेस है ना जो ढंग से चल रहा है वो शायद उस लेवल पे ना निकाले, क्योंकि ज़ोहो ने तो क्लेरिफाई कर दिया था कि ना हमारे में कट होगा ना हमें फायरिंग होगी। अगली खबर एक्सॉन की है, तो वो अपने बहुत सारे बिजनेसेस को मर्ज कर सकते हैं 2023 के अंदर कॉस्ट कटिंग के चलते, और ये बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी होती है। बहुत टाइम पहले हमने इस बारे में बात भी करी थी। तो सिंपल सी बात समझने की कोशिश करो, एच आर है, जैसे एच आर डिपार्टमेंट है, तो अगर मेरे पास 5 कंपनी अलग अलग है, सबके अलग अलग एच आर डिपार्टमेंट हो गए, अगर मैं 5 कंपनी को जोड़ दूंगा तो एच आर डिपार्टमेंट एक हो सकता है। तो ऐसे बहुत सारे खर्चे होते हैं जो कि अगर आप कंपनीज को मर्ज करते हो तो बच जाते हैं। अगली खबर, गवर्नमेंट ने Unemployment डेटा रिलीज किया है और उसके ऊपर बहुत सारी बातें कर दी है। बेसिकली उन्होंने बताया कि जो 15 से 29 इयर्स की एज है उसके अंदर जो Unemployment रेट है वो 12.9% पे पहुंच गया, जो कि किसी ज़माने में 2017-18 की बात कर रहे हैं 7.8% हुआ करता था। दिस मीन्स Unemployment सही हुई है, मतलब लोगों को एम्प्लॉय ज़्यादा मिला है। पर कहानी ये है कि ये पूरे इंडिया की बात नहीं कर रहे ना, सिंपल सी बात, यूथ तो मुझे लगता है कि स्मार्ट है, ये जो अभी जिस एज ग्रुप की बात करी जा रही है वो स्मार्ट है, पर बहुत सारे जो पुराने लोग थे जो टेक के हिसाब से ग्रो नहीं कर पाए उनकी तो नौकरियां जा रही हैं ना। अगली खबर भाई, रिपोर्ट्स के हिसाब से जो Lazypay है, Kissht है और इंडिया बुल्स होम लोन्स है, Cred बी है, ये जो ऐप्स थी जो गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली बैन करी थी, कहा था कि चाइनीज़ ऐप को बैन कर दिया गया है, उसके अंदर ये इंडियन ऐप्स भी आई थी, पर अभी आया है कि भाई इनको सही कर दिया गया, अनब्लॉक कर दिया गया है, क्योंकि इनका कोई रोल नहीं है चाइना के साथ में। तो भाई ये सिंपल सी बात, इंडियन ऐप्स को बैन करना, उस टाइम भी हमने बात करी थी कि ठीक है भाई, अचा, अचानक तरीके से इंडियन ऐप्स को बैन करना सही लॉजिक नहीं है। अगली खबर आरबीआई की है, तो आरबीआई 14 डेज का 50,000 करोड़ का वेरिएबल रेट रेपो ऑक्शन करेगा फरवरी 10 से। मतलब मुझे जो समझ में आ रहा है 50,000 करोड़ रुपए रख दिया जाएगा। अब जो जितना ज़्यादा पैसा लेगा रेपो रेट उतना ज़्यादा बढ़ेगा, जितना कम लेगा रेपो रेट उतना घटता जाएगा। मतलब उस टाइप से वेरिएबल डिमांड टाइप से करने की कोशिश करी जाएगी। करंट लिक्विडिटी की बात करी जाए तो अभी 11,172 करोड़ का डेफिसिट है। अगली खबर राजस्थान से है, तो जो वहाँ के सीएम है उन्होंने इन्फ्लेशन रिलीफ पैकेज निकाला है 19,000 करोड़ का, जहाँ पे पुअर फैमिलीज को फूड पैकेट दिए जाएंगे, साथ में एलपीजी सिलेंडर सस्ते दिए जाएंगे और जो स्वास्थ्य बीमा योजना है उसका जो प्लान है वो बढ़ा दिया जाएगा, 10 लाख रुपए से 25 लाख तक ले जाएगी। अगली खबर एडिडास की है, तो जो उनका ब्रांड था कोलैबोरेशन के साथ में कान्ये वेस्ट के साथ में ईजी, उसको उन्होंने कॉल ऑफ किया था, तो अभी इन्वेंट्री पड़ी है। उनका कहना है अगर ये इन्वेंट्री हम बेच देंगे तो हम ब्रेक इवन पे आ जाएंगे, वरना हमको 750 मिलियन डॉलर से ज़्यादा का लॉस हो सकता है 2023 के अंदर। अगली खबर क्रिप्टो एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है केरिंग करके, तो उन्होंने 30 मिलियन डॉलर का फाइन पे करने के लिए कहा है क्योंकि वो अपनी यूएस के अंदर स्टेकिंग का बिजनेस भी बंद करने वाले हैं। तो यूएस के रेगुलेटर ने कहा था कि आप बिना इसको करे, बिना हमसे रजिस्टर कराए कैसे स्टेकिंग कर रहे हो, तो इसके ऊपर किया गया। अब कई लोगों को स्टेकिंग नहीं पता होगा। स्टेकिंग मतलब जैसे आप बैंक के अंदर एफडी करते हो ना, अपना पैसा संभाल लेते हो, वैसे ही क्रिप्टो प्लेटफॉर्म्स के अंदर भी स्टेकिंग होती है, जहाँ पे आप अपने क्रिप्टो को स्टोर कर सकते हो, बाकी लोग वहाँ से लेंड करेंगे और आपको उसके ऊपर इंटरेस्ट टाइप्स मिलेगा। क्रिप्टो वॉलेट में पड़ा पड़ा भी आपको कमा के देगा। बहुत सारी क्रिप्टोज ऐसी भी है जो स्टेकिंग करने में आपको अलग अलग टाइप के बेनिफिट्स भी देती है कि इतना करो तो ये भी मिलेगा, इतना करो तो ये भी मिलेगा। अगली खबर जो गवर्नमेंट है उनका कहना है कि जो एमएनसीज है इंडिया के अंदर 4900 नई खुली है और 1333 बंद भी हुई है। तो ओवरऑल देखा जाए तो 1/3 के आसपास का डेटा हम कह सकते हैं, 1/3 के आसपास ये बंद हुई हुई दिखाई दी। अगली खबर बहुत बड़ी खबर है, इंडिया के अंदर भाई लिथियम डिपॉजिट निकले हैं, पहली बार ऐसा हुआ है। हम लिथियम वगैरह वगैरह बाहर से लेते हैं, इम्पोर्ट कर रहे हैं और अभी इंडिया में निकले। और क्यों बड़ी चीज़ है? क्योंकि अभी भाई ईवी का ज़माना आने वाला है, बैटरियों का ज़माना आने वाला है और ये लिथियम का ज़माना आने वाला है, तो बहुत फ़ायदा हो सकता है हमारे देश को। अगली खबर एक्सिस म्यूचुअल फंड की है, तो उन्होंने बताया कि वो कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट है। बहुत सारे लोग उनके नाम पे गलत काम कर रहे हैं, तो उन्होंने बताया कि भाई हमारे यही जो आप फोटो के अंदर देख सकते हैं यही सारे सोशल हैंडल्स है और कोई नहीं है, इसके अलावा जो भी है वो सब के सब फेक है। तो भाई इन चीज़ों में मत फंसा करो, इन चीज़ों से अवेयर रहा करो। डायरेक्टली अगर आपको कुछ भी पॉलिसी वॉलिसी लेनी है तो आइदर उनकी ऐप से लो या फिर बैंक में जाके लिया करो, मतलब सेफ साइड ही रहती है। अगली खबर ब्लिंकिट की है, तो उन्होंने क्वार्टर बाय क्वार्टर 27% राइज दिखाया है अपने रेवेन्यू के अंदर और जो उनके लॉसेज है वो भी घटते हुए दिखाई दिए हैं। जो एवरेज ऑर्डर वैल्यू है वो भी 18% बढ़ती हुई दिखाई दी है। तो क्या ये कंपनी प्रॉफिटेबल हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी? मैंने इंटेलेक्चुअल इंडीज पे एक वीडियो शूट करी थी, बहुत सारे लोगों ने शायद देख रखी है वो, तो देखना एक बार, अगर नहीं देखी तो आई बटन में दे रखी है, तो उसको देखना। उसके अंदर हमने डिटेल में समझाया है कि ये क्या होता है, कैसे ग्रॉसरी बिजनेस बनता है और क्यों प्रॉफिटेबल नहीं रह पाते इंडिया के अंदर ग्रॉसरी वाले। Bigbasket मुझे लगता है कि वो प्रॉफिटेबल रहेगा और वो सही बिजनेस बना लेगा, बाकी सब टाइम बताएगा। अगली खबर Cred की है, तो उन्होंने भी फाइनेंशियल ईयर 22 के अंदर 1279 करोड़ का लॉस रिपोर्ट किया है। बहुत ज़्यादा लॉस है भाई, ये बहुत ज़्यादा। अगली खबर रिपोर्ट के हिसाब से एक सर्वे किया गया जहाँ पे इंडियन स्टार्टअप से पूछा गया कि आपको कितने चांसेस लगते हैं कि आपको फंडिंग मिलेगी 2023 के अंदर। 58% स्टार्टअप्स ने कहा कि अभी भाई जो फंडिंग है वो टफर हो सकती है, और ये बहुत सॉलिड चीज़ है, ऐसा लग रहा है सभी को। अगेन टाइम बताएगा, पर इसमें मुझे लगता है कि टाइम नहीं बताएगा, ये ऐसा होगा। डाउन राउंड्स भी देखने को मिलेंगे और कंपनियां बंद होती हुई भी दिखाई देगी हमको बहुत सारी, और जॉब तो जा ही रही है। अगली खबर एक बहुत बड़ी खबर है भाई, एक भांडा फूटा है Shark tank इंडिया का। तो बहुत सारे ऐसे पिक्चर्स का कहना है, एक तो फाइनलिस्ट ने आके सामने से बोल दिया है कि हम Shark tank इंडिया के फाइनलिस्ट थे, पहले तो हमको टीवी में लाया नहीं जाता, हमसे पूरी रिहर्सल कराई जाती है, टीवी लाके हमको पिच मारी जाती है, हम पिच मारते हैं, उसके बाद हमको कहा जाता है पैसा मिल जाएगा, उसके बाद हमारा फ़ोन नहीं उठाया जाता, हमको इग्नोर किया जाता है, हमको टाला जाता है। तो ये भाई बहुत गलत चीज़ है। एक Shark tank इंडिया के थे फाउंडर, उसको मैं अपने साथ वीडियो के लिए सो, सोच रहा था, तो उसने कहा मैं दिल्ली आऊँगा, दिल्ली आऊँगा, दिल्ली आऊँगा, क्योंकि एक शार्क है दिल्ली वाले कान बोट वाले, तो उन्होंने उनको बुला रखा है, पर अभी तक गोलीबाजी कर रहे हैं। एक, एक डेढ़ महीना, एक डेढ़ हफ्ता हो चुका है, बस वो गोलीबाजी कर रहे हैं। और लिटरली उसने ये बोला गोलीबाजी कर रहे हैं और अभी बन नहीं पा रही कहानी। गलत चीज़ है ना। अगली खबर, मोदी जी ने बताया कि इंडिया का जो डिफेंस है वो स्ट्रांग हो रहा है। हमने तकरीबन 1 लाख करोड़ के डिफेंस को एक्सपोर्ट किया है। 350 से ज़्यादा प्राइवेट कंपनीज है जो कि डिफेंस सेक्टर के अंदर काम कर रही है। ये बहुत अच्छी चीज़ है इंडिया के लिए। हम डिफेंस में बहुत अच्छा ग्रो कर सकते हैं क्योंकि अपॉर्चुनिटी पूरी खाली है। इंडिया उतना स्ट्रांग था ही नहीं डिफेंस के अंदर, अब धीरे धीरे हम इंप्रूव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगली खबर, जो वॉरेन बफेट की बर्कशायर हैथवे है, उन्होंने चाइना की BYD के 139 मिलियन डॉलर के शेयर्स बेचे हैं और जो इनकी होल्डिंग है वो भी घट गई है, जहाँ पे पहले 12.26% की हुआ करती थी, अब वो 11.87% की हो गई है। अगली खबर Ashneer ग्रोवर जी की है, तो भाई उनके ऊपर एलिगेशन लगाए गए हैं कि उन्होंने भारत पे का डेटा लीक किया है और उन्होंने एलिगेशन लगाया है जो कि OTP लेस के फाउंडर है, OTP लेस के CEO है भाविक जी, उन्होंने ऐसा किया है। अब कंपनी का कहना है कि भाई 10% जो यूज़र है वो ही OTP लेस का यूज़ करते हैं, सबके सब यूज़ नहीं करते हैं। तो पता नहीं भाई क्या किया गया क्या नहीं किया गया, ये अभी तक ब्लेम गेम चलती जा रही है, इसने इसको कहा, इसने उसको कहा, इसने उसने कहा, और यही चलता जा रहा है। अगर डेटा लीक हुआ है तो आप समझ नहीं सकते कितनी बड़ी चीज़ है। भारत पे की जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी ना, चीज़ है इनफैक्ट, वो उनका डेटा ही है।
कि कौन से यूज़र है, उनकी कितनी सेल होती है, कौन से प्रोडक्ट की सेल होती है, उनका जो कैश ट्रांजेक्शन है वो किस लेवल का होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है ये। और ये डेटा कोई मिसयूज़ नहीं होता है, सिंपल सी बात, डेटा से एक प्रोफाइलिंग हो जाती है कस्टमर की कि भाई ये कस्टमर अच्छा है, इसको ये सर्विस दी जा सकती है, ये कस्टमर अच्छा नहीं है, इसको ये सर्विस नहीं दी जा सकती। ये फ़ायदा है सीधा सा। अब चलो मार्केट की बात कर लेते हैं। भाई मार्केट के अंदर आज अगर आप निफ्टी देखोगे तो लाल दिखाई दिया है, स्मॉल कैप पॉजिटिव दिखाई दिया है, मिड कैप पॉजिटिव दिखाई दिया है थोड़ा थोड़ा। टॉप गेनर्स की बात करके चलो, टाटा मोटर्स ऊपर दिखाई दे रहा है और टॉप लूजर्स में अडानी एंटरप्राइजेस फिर से है। अडानी का पर एक ही शेयर है, पहले हम दो दो देखते थे, इस बार हमने नहीं देखा, इस बार आपने एक ही देखा है। और इसी के साथ आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग और जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।